हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 2023 और 2022 में दिए गए विभिन्न प्रकार के पुरस्कारों के बारे में। तो आइए चलते हैं। पहला है बुकर पुरस्कार 2022, यानी अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 गीतांजलि श्री को दिया गया था। उद्योग रत्न पुरस्कार रतन टाटा को दिया गया था। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा यह पुरस्कार दिया गया है और रतन टाटा यह पुरस्कार पाने वाले प्रथम व्यक्ति हैं। ऑर्डर ऑफ द नाइल पुरस्कार नरेंद्र मोदी को दिया गया है। ये मिस्र के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया है। गांधी शांति पुरस्कार 2021 गीता प्रेस गोरखपुर उत्तर प्रदेश को यह पुरस्कार दिया गया है। लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 से नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 चार व्यक्तियों को यह पुरस्कार दिया गया है, जिसमें हैं आर रवि कन्नन भारत से हैं, रसकंद कोरबी बांग्लादेश से हैं, लेमोस यूजनियो तिमोर लेस्टे से हैं और फेरे मिरियम फिलीपींस से हैं। सत्ताईसवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 दामोदर मोजो को दिया गया है। जर्मन शांति पुरस्कार 2023 सलमान रश्दी को दिया गया है। ऑस्कर पुरस्कार 2023 सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार ब्रेंडन फ्रेजर को दिया गया है। बत्तीसवां व्यास सम्मान 2023 डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी। सरस्वती सम्मान 2022 शिव शंकरी। मिस यूनिवर्स 2022 are बानी गैब्रियल हैं। फिल्म फेयर 2023 सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार राजकुमार राव को। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार रणबीर कपूर को दिया गया है। चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड पर राज्य झांकी का प्रथम पुरस्कार उत्तराखंड को प्राप्त हुआ है। सर्वश्रेष्ठ फीफा खिलाड़ी 2022 लियोनेल मेसी जो अर्जेंटीना से हैं। अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार जीतने वाला भारत का प्रथम राज्य तेलंगाना है। वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 आलिया मीर को दिया जाएगा। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अभिनेत्री का पुरस्कार आलिया भट्ट गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जॉर्जी कोस्पोदिनोव को दिया जाएगा। प्रथम बुल्गारियाई महिला हैं। टाइम शेल्टर के लिए यह पुरस्कार दिया जाएगा। मिस अर्थ इंडिया 2023 प्रियान सेन राजस्थान से हैं। गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार शक्तिकांत दास को दिया जाएगा, जो कि आरबीआई चीफ हैं। फेमिना मिस इंडिया 2023 नंदनी गुप्ता हैं। जमनालाल बजाज पुरस्कार 2022 नीलेश देसाई को दिया गया था। नेशनल स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2022 इंदौर सिटी को प्राप्त हुआ था।